ग्रेटर नोएडा में बसे एक छोटे से गांव सुनपुरा में सन 2016 से संचालित है संस्थानम अभय दानम, एक ऐसी संस्था जिसमें मूक प्राणी एवं असहाय पशु पक्षियों के पालन पोषण से लेकर चिकित्सा तक की उत्तम व्यवस्था की जाती है। संस्था में उपस्थित चिकित्सक एवं अन्य सदस्य दिल्ली एनसीआर एवं अनेक क्षेत्रों से 24 घंटे असहाय पशु पक्षियों का रेस्क्यू कर जीवन दान देने का नेक कार्य कर रहे हैं। संस्था में ज्ञान दानम गुरुकुल भी चलाया जा रहा है, जहां छोटे बच्चों को लौकिक शिक्षा के साथ जैन धर्म एवं जीवन उपयोगी संस्कार भी दिए जा रहे हैं। शिक्षा ही नहीं बल्कि बच्चों के रहने एवं खाने की भी निःशुल्क व्यवस्था की जाती है। इनके साथ ही संस्थान में औषधानम आयुर्वेदिक एवं प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र में चिकित्सकों के परामर्श से लोगों का उपचार निःशुल्क किया जाता है। संस्था में हथकरघा एवं हस्तशिल्प प्रशिक्षण केंद्र भी संचालित है, जिसमें युवाओं को विभिन्न कलाओं का निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है। सन 2017 में इस परिसर में श्री दिगंबर जैन मंदिर की स्थापना भी की गई, जहां अरिहंतगिरी तमिलनाडु से लाई गई मूलनायक भगवान शांतिनाथ की मनोहारी प्रतिमा लगभग 500 वर्ष प्राचीन है। प्रतिमा इतनी निराली है कि हर कोई इन पर मोहित हो जाता है। मंदिर जी में प्रतिदिन प्रभु का अभिषेक, शांति धारा एवं पूजन होता है। वर्तमान में पशुजन्य दुग्ध पदार्थ क्रूरता मुक्त न होने के कारण यहाँ अभिषेक हेतु वनस्पतिजन्य विकल्पों जैसे कि नारियल जल, पुष्प एवं फलों के रसों का प्रयोग किया जाता है। क्षेत्र पर हस्तलिखित पांडुलिपि संग्रहालय, जैन वीगन ऑर्गेनिक भोजनालय, गुरुकुल निर्माण का कार्य निरंतर चल रहा है। यदि आप भी ऐसे मनमोहक स्थान संस्थानम अभयदानम के किसी भी कार्य एवं क्षेत्र में सहयोग देना चाहते हैं तो संपर्क करें nine eight six eight three five six nine four six, nine three two nine three double two zero four zero. आचार्य श्री उमा स्वामी विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले।
वेदनीय आयु नाम और गोत्र, ये आठ प्रकार के कर्म आपके वैसे डिटेल में आठवें अध्याय में आएंगे, लेकिन इनका रेफरेंस बार-बार आता है तो इसलिए आप इनको याद कर लो। जो ज्ञान गुण के ऊपर जो आवरण चढ़ा हुआ है, जिसकी वजह से केवल ज्ञान नहीं हो रहा, जो केवल दर्शन नहीं करा रहा, जो आवरण माने चादर ढका हुआ है, ऐसे ही मोह, इनकी वजह से मोहनीय कर्म है। अंतराय जो अभी हमने देखे, दान, लाभ, भोग, उपभोग, वीर्य, ये सारे की सारे जो अंतराय यानी कि विघ्न, विघ्न कराते हैं। अब ये जो विघ्न के कारण थे वो अब सारे समाप्त हो जाए, तो उसे क्या बोलते हैं? क्षायिक हो गया, क्षय हो गया, खत्म हो गया। अब आप वापस से इस सूत्र पे समझ सकते हैं। और क्या रह गया इसमें? अब हमारा ये हो गया क्षायिक ज्ञान। क्षायिक ज्ञान को क्या बोलते हैं, अब एक एक करके हम देखेंगे। यहाँ पर ये हमने रेफरेंस के लिए आपको लिखवाया है। अपने आप समाप्त होंगे केवल ज्ञान होने के बाद। जब आपकी आयु पूरी हो जाएगी तब क्या होगा? आयु पूरी होते ही ना शरीर रहेगा तो नामकर्म, नामकर्म यानी शरीर इत्यादि, गोत्र यानी कि किस गोत्र में आपका जन्म हुआ था, है ना। वेदनीय जो उससे रिलेटेड वेदना वैसे रहती नहीं है, ये कथनचित है कि वेदना है। केवल ज्ञान होने के बाद अनंत भगवान को किसी प्रकार की वेदना वैसे नहीं होती है, लेकिन शरीर है तो कथनचित बोलते हैं कि वेदनीय कर्म है, है ना, कहने को। तो ये सारे बाकी की चीजें आयु पूरे होने पर अपने आप समाप्त हो जाएंगी, इसमें कुछ भी करना नहीं होता। अब हम देखेंगे क्षायिक, इनके बारे में समझेंगे और आज का आपका चौथा सूत्र समाप्त हो जाएगा। क्या है क्षायिक ज्ञान? ज्ञानावरणी कर्म के क्षय से होता है। क्षायिक ज्ञान ज्ञानावरणी कर्म के क्षय से क्या हो जाएगा? ज्ञानावरणी कर्म के क्षय से केवल ज्ञान। तो उसे क्या बोला हमने? क्षायिक ज्ञान बोला। दूसरा क्षायिक दर्शन, ये क्या होगा? दर्शनावरणी कर्म के क्षय से, जो आपको केवल दर्शन नहीं उत्पन्न होने दे रहा था, तो अब क्या हो जाएगा? दर्शनावरणी कर्म के क्षय से कौन सा दर्शन होगा? केवल दर्शन। जैसे केवल ज्ञान होता है, ऐसे ही केवल दर्शन होता है। ये दोनों एक साथ उत्पन्न होते हैं, कोई अलग-अलग नहीं होते, है ना। ये सब कैसे होंगे? अंतराय कर्म के जो पांच भेद हैं उनके छह से क्या उत्पन्न हो जाएगा? छायिक, दान, लाभ, भोग, उपभोग, वीर। अब आपके इन सब कामों में कोई भी विघ्न बाधा नहीं आएगी। क्योंकि क्यों नहीं आएगी? क्योंकि अब आप अरिहंत अवस्था में पहुंच गए हैं। तो ये सब क्या होगा? छायिक, दान, लाभ, भोग, उपभोग और वीर्य। यहां पे किसका क्षय हो रहा है? यहां पे ज्ञानवाणी कर्म का हुआ, यहां दर्शनावरणी का हुआ, और इसमें अंतराय कर्म का। मोहनीय वाले का हमने पिछले सूत्र में बता दिया, मोहनीय वाले में कैसे कैसे होता है। यहां पर क्या बताया? इनके छह से, है ना। अलग से क्यों लिखे हैं ये? क्योंकि ये सारे उत्पन्न ही इनकी वजह से होंगे, है ना। मोहनीय कर्म में जो ये सब चीजें घेरी पड़ी थी, इनका छह हो गया, ये बारह और ये नौ, है ना। तो जो चारित्र ढंग से नहीं होने दे रहे थे इनका छह हो गया, और साथ में ये जो रह गए थे इन सब की वजह से क्या हो जाएगा? आपका क्षय हो जाएगा जब आप उस अवस्था में पहुंच गए। अंतराय कर्म के छह से। अब इसके बाद ये जो दो वर्ड बोल दिए, च छायिक सम्मत और छायिक चारित्र, यहां पर मोहनीय कर्म आ गया। सारे कर्म आ गए ना इसमें, देखिए आप एक एक करके। इधर कौन सा आ गया? पहले में छायिक ज्ञान में ज्ञानावरणी कर्म, और अब ये वाला कौन सा रह गया? छायिक सम्यक्त और छायिक चारित्र, है ना। छायिक सम्यक्त और दूसरा छायिक चारित्र, ये दोनों, ये दोनों किसकी वजह से? मोहनीय कर्म के छह से। पिछले सूत्र में क्या किया था? उपशम किया था। मोहनीय कर्म के जो भेद थे खाली उन्हीं को उपशम किया, अलग तो वही करने हैं। ये तीन तो हम आपको बार-बार बता रहे हैं, इनके लिए आपको अभ्यास नहीं करना है ना। जो भी अरिहंत बनते हैं ज्ञानावरणी कर्म के लिए अलग करने के लिए कोई अभ्यास नहीं करना, अपने आप होगा। दर्शनावरणी कर्म को अलग करने के लिए कोई अभ्यास नहीं करना, है ना। अंतराय कर्म को अलग करने के लिए ज्यादा अभ्यास नहीं करना। अभ्यास किसके लिए करना है? मुख्य रूप से जो उपशम करना है, मोहनीय कर्म ही सबसे ज्यादा खतरनाक है, उसके लिए ही करना है। अब इसको अलग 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 करके लिखेंगे, आपकी पुस्तक में भी दिया है। छायिक सम्यक्त और छायिक चारित्र अगर डिटेल में हम पिछले सूत्र के हिसाब से समझें तो क्या बन जाएगा? क्या लिखा था हमने औपशमिक सम्यक्त में?
क्या था? ये चार और ये तीन, यानी कि इनका जो उपशम किया था इन चार का और इन तीन का, तो उनका छह कर देना, उसे क्या बोलेंगे? क्षायिक सम्यक्त। यानी पिछले सूत्र में जो हमने दिए थे दर्शन मोहनी की तीन प्रकृति, कौन कौन सी? सम्यक मिथ्यात्व और सम्यक मिथ्यात्व, तो ये तीन जो हैं, है ना, तथा अनंतानुबंधी कषाय, अनंतानुबंधी कषाय, कुल कितनी हो गई? कुल सात, चार ये तीन ये, इन सबका क्या कर देना? छह कर देना। ये सब किसके भेद हैं? दर्शन मोहनीय, मोहनीय कर्म के। उसके बाद दूसरा क्या है आपका? क्षायिक सम्यक्त के बाद क्षायिक चारित्र। एक साथ लिख देंगे तो मोहनीय कर्म पूरी तरह से छह हो रहा है, और वैसे अगर लिखेंगे अलग अलग, क्षायिक चारित्र में क्या हो रहा है? बारह वो और ये वाले नौ अलग। क्षायिक चारित्र का क्या मतलब है? जो पिछले सूत्र में इक्कीस रह गई थी उनका कर देना। क्षायिक चारित्र, पिछले सूत्र में जिनका उपशम हमने किया था, जिनको दबाया था, है ना, अप्रत्याख्यान, प्रत्याख्यान, संजुलन कषाय तथा नो कषाय। अप्रत्याख्यान, प्रत्याख्यान, संजुलन कषाय, ये सब कितनी हो गई? बारह हो गई। ठीक है भाई, तीनों की चार चार तथा नौ कषाय, कुल इक्कीस का छह होने से। तो ये सब चीजें जब छह हो जाती हैं तो क्या हो जाएगा? मोहनीय कर्म पूरी तरह से छह हो जाएगा आपका। इस प्रकार से ये कौन सा सूत्र है, आज बहुत डिटेल में ये भी बड़ा लंबा खिंच गया। इसमें एक इंपॉर्टेंट बात और लिख सकते हैं जो हमने अभी बताई थी कि ये सारे की सारे जो हैं ये घातिया कर्मों के नाश होने से हो रहे हैं, ये सिद्ध अवस्था के नहीं हैं। ये कौन सी अवस्था के हैं? अरिहंत अवस्था के हैं। और इसको क्षायिक भाव को लब्धि, केवल लब्धि भी बोलते हैं।
क्यों, क्यों लब्धि वर्ड यूज किया है? क्योंकि अगले सूत्र में जो पांचवा सूत्र कल आपको कराएंगे उसमें एक जगह लब्धि वर्ड का प्रयोग किया है, तो इसलिए लब्धि और ये छायिक भाव क्या हैं, पर्यायवाची शब्द के रूप में प्रयोग होते हैं। नोट में आप लिख सकते हैं कि ये जो नौ भाव हैं, छायिक भाव है ना, छायिक भाव कितने हैं कुल? नौ। कैसे? सात और दो, ये नौ है ना, नौ लब्धि भी कहलाते हैं। इनको क्या कहते हैं? नौ लब्धि। और ये क्या होते हैं? केवली अवस्था के होते हैं। ये सभी केवली अवस्था यानी कि अरिहंत बोलते हैं ना, नमो अरिहंताणम, दूसरा नमो सिद्धाणम, यानी जो अरहंत अवस्था है जिन्होंने चार घातिया कर्मों का नाश किया है, केवली अवस्था अरिहंत के होते हैं। ठीक है, ये सिद्ध अवस्था के में ये हैं, लेकिन क्या है वहां तो बाकी के चार भी नाश हो गए। तो अभी छायिक में किसकी बात कर रहे हैं? जो अघातिया कर्मों का नाश है वो किसी ने क्षय नहीं करा, वो तो स्वतः हो रहा है, है ना। ये सभी किस अवस्था में? केवली अवस्था में होते हैं। अघातिया कर्मों के नाश को छायिक भाव नहीं कहते। जो बाकी के अघातिया कर्म रह गए है ना, ये सभी घातिया कर्मों के नाश से होते हैं। नाश या घात या क्षय होने से, है ना, घातिया कर्मों के क्षय से होते हैं। ठीक है, अघातिया कर्मों के नाश से, अघातिया कर्मों के नाश को छायिक भाव नहीं कहते। अघातिया कर्मों के नाश को छायिक भाव नहीं कहते, क्योंकि वो स्वतः हो रहे हैं। यहां पर क्या है, जीव को करने पड़ते हैं। ये नोट था आपका कि ये सारे की सारे बहुत आराम से अब आपको इजीली समझ में आ जाएंगे कि ये जो क्षय हो रहा है बेसिकली चार कर्मों का क्षय हो रहा है। कौन कौन से?
जल्दी से रिवाइज करते हैं। छायक ज्ञान के लिए ज्ञानावरणी कर्म का छह, छायक दर्शन के लिए दर्शनावरणी कर्म का छह, ये पांच जो एक साथ लिखे, ज्ञान दान भोग, दान लोभ भोग वीर्य अंतराय कर्म का छह, सम्यक्त और छायक चारित्र, यहाँ पे देखिए ये हो रहा है ना, ये छायक सम्यक्त और छायक चारित्र, ये दोनों मोहनीय कर्म के छह से छायक सम्यक्त में बेसिकली ये तीन और ये चार इस प्रकार से लिए। और यहाँ पर छायक चारित्र में ये वाले सारे की सारे जो बारह बच गए ये और ये नौ है ना, इक्कीस लिए, तो इन सबके छह होने से क्या हो जाएगा, मोहनीय कर्म समाप्त हो जाएगा, केवल ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी। आपकी कक्षा का आज समय हो रहा है, आज भी कक्षा पहले लंबी चली है क्योंकि जो है बहुत ही समझाने का विषय था। सभी को जय जिनेन्द्र, जय बोलिए Mahaveer Bhagwan की जय, बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवानों की जय, बोलिए आचार्य भगवान श्री उमा स्वामी जी महाराज की जय, बोलिए चारित्र चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज की। सभी को जय जिनेन्द्र।
प्राकृतिक वातावरण में स्थित है। यहाँ बहुत सुंदर हसमुख प्रतिमा है नेमिनाथ भगवान की, मुनीश्वर भगवान की, की दर्शन करके मन प्रफुल्लित हो जाता है। यहाँ पे गौशाला चल रही है पशु पक्षियों के लिए, प्राकृतिक वातावरण है और खाने की भी यहाँ उत्तम व्यवस्था है। बहुत ही अच्छा लगा, बार बार आने का मन कर रहा है। तीर्थंकर लेनी आना चाहिए। सभी जैन बंधु यहाँ पधारे और दर्शन करके अपने आप को कृतार्थ माने, धन्य माने।
नदी के अंदर से ये प्रतिमा निकली है, ये पूरा मंदिर नदी में से निकला है। आप सभी को यहाँ के दर्शन करने चाहिए और जरूर से आना चाहिए।
यहाँ पे गौशाला और हथकरघा का काम भी चलता है और बहुत ही अतिशयकारी प्रतिमा है, बहुत ही सुंदर, जिसको देखते ही मन ऐसा करता है कि बार बार यहाँ मंदिर आए और बार बार दर्शन करें।
प्रतिमा इतनी अतिशयशाली है कि दोबारा वापस मंदिर फिर दर्शन करने आए हम लोग।
आचार्य श्री उमा स्वामी विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले। प्रायोजक ज्ञान दानम गुरुकुल।